Hello everyone, good morning to all of you. हमने लास्ट टाइम क्लासिफिकेशन कर ली सिलेंट्रेटा की, उसके बाद नेक्स्ट हमारा जो फाइलम है Platyhelminthes, ठीक है। नेक्स्ट हमने किसके करेक्टर करने हैं, Platyhelminthes के करने हैं। अब देखो जो Platyhelminthes है, अगर Platyhelminthes टर्म की बात करें, टर्म जो है प्लाटी का मतलब है फ्लैट, हेलमिंथ का मतलब है वॉर्म, मतलब इसमें हमारे पास फ्लैट वॉर्म्स आते हैं, ठीक है। जितने भी फ्लैट वॉर्म्स, फ्लैट वॉर्म्स का मतलब बॉडी उनकी डोर्सो वेंट्रली पूरी फ्लैट तरह की होगी, जैसे एक लीफ होता है ना, लीफ लाइक होगी इनकी बॉडी पूरी फ्लैट, ठीक है। डोर्सल सरफेस भी फ्लैट है, वेंट्रल सरफेस भी इनकी क्या होगी, पूरी की पूरी फ्लैट होगी, ठीक है। तो इसीलिए इनका नाम क्या है, Platyhelminthes का मतलब क्या है, flat worms, dorso ventrally body पूरी फ्लैट। जैसे कि मैंने ये एक बनाया फेशियोला हेपेटिका, इस तरह की इनकी बॉडी पूरी की पूरी क्या होती है, फ्लैट होती है। उसके बाद इनके जनरल करेक्टर्स पे आते हैं। जनरल करेक्टर वही सीक्वेंस हैबिट एंड हैबिटेट से स्टार्ट करना है और रिप्रोडक्शन एंड डेवलपमेंट पे जाके हमने एंड करना होता है। हैबिट एंड हैबिटेट की बात करें, हमारे पास जो Platyhelminthes है मोस्टली पैरासिटिक है, ठीक है, एक्सेप्ट प्लेनेरिया। ये एक ऐसी फॉर्म है जो हमारे पास फ्री लिविंग है, और फ्री लिविंग का मतलब अक्वेटिक है, दूसरों पे डिपेंड नहीं है। बाकी जितनी भी फॉर्म्स है मोस्टली पैरासिटिक हैं, ठीक है। अब पैरासिटिक में कुछ एक एक्टोपैरासाइट भी हैं और कुछ एक एंडोपैरासाइट भी हैं। एक्टोपैरासाइट का मतलब क्या होता है, जो बॉडी के बाहर रहते हैं, एंडोपैरासाइट जो बॉडी दूसरे होस्ट की बॉडी के अंदर रहते हैं, ठीक है। तो मोस्टली ये क्या है हमारे पास, पैरासिटिक नेचर के हैं। उसके बाद बॉडी फॉर्म की बात करें कि इनकी बॉडी किस तरह की है, बॉडी मोस्टली सॉफ्ट है, बहुत नरम सी है और डोर्सो वेंट्रली फ्लैट है, बिल्कुल जैसे एक रिबन होता है या फिर जैसे एक आ, हमारे पास रिबन या फिर लीफ लाइक जैसे पत्ता होता है ना, वैसा बिल्कुल डोर्सो वेंट्रली इनकी बॉडी फ्लैट होती है। लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो इनमें organ level of organisation is found, ठीक है। ऑर्गन लेवल का मतलब क्या हो गया, जो टिश्यूज थे, टिश्यूज ने कंबाइन होकर पर्टिकुलर ऑर्गन बना लिए, लेकिन पूरे ऑर्गन सिस्टम नहीं बने हुए, सिर्फ ऑर्गन, कुछ एक ऑर्गन डेवलप है, सारे ऑर्गन्स भी डेवलप नहीं है। तो कौन सी लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन है, ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन इसमें प्रेजेंट होती है। उसके बाद जर्म लेयर की बात करें तो इनमें ट्रिप्लोब्लास्टिक तीन जर्म लेयर्स बन चुकी हैं हमारे पास। कौन कौन सी, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म, तीनों जर्म लेयर। जर्म लेयर का मतलब पता है, ये हमारे पास जैसे कि एम्ब्रियो है, इसकी तीन जर्म लेयर होती है, ठीक है। ये अलग ऑर्गन्स बनाएगी, ये अलग ऑर्गन्स, ये अलग ऑर्गन्स, तीनों मिलके एक पूरी बॉडी बनाती हैं ऑर्गेनिज्म की। तो इसमें हमारे पास तीन जर्म लेयर्स होती हैं, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और एंडोडर्म। सिमेट्री इनमें कौन सी है, बाइलेटरल सिमेट्री। बाइलेटरल का मतलब जैसे कि ये है हमारे पास फेशियोला हेपेटिका, अगर हम बिल्कुल सेंटर से काटेंगे तो इक्वल हाफ्स में कटेगी, ठीक है। दोनों हाफ्स जो हैं वो एक दूसरे के मिरर इमेजेस होंगे, तो बाइलेटरल सिमेट्री देखने को मिलती है।
हेड एंड अपेंडेजेस की बात करें, हेड जो है प्रेजेंट होता है और हेड में ब्रेन होता है। हाईली डेवलप्ड नहीं होता, पर जो थोड़ा बहुत डेवलप्ड है वो प्रेजेंट होता है किसमें, हेड में। लेकिन अपेंडेजेस मतलब लोकोमोशन के लिए कोई भी ऑर्गेनलीज प्रेजेंट नहीं होती, अपेंडेजेस एब्सेंट होती हैं। उसके बाद स्केल्टन जो है, स्केल्टन का मतलब इनमें ढांचा नहीं बना हुआ, ढांचा इनमें क्या होता है, एब्सेंट होता है। इसके बाद हम करते हैं इंटरनल, ये थे इसके बॉडी के एक्सटर्नल फीचर। अब हम नेक्स्ट करेंगे इंटरनल फीचर। एक्सटर्नल फीचर्स के बाद अब हम आते हैं इंटरनल फीचर पे। सबसे पहले डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करें तो इनकम्प्लीट एलिमेंट्री ट्रैक्ट प्रेजेंट है। एलिमेंट्री कैनाल जो है वो पूरा कंप्लीट नहीं है, मतलब अगर ऐसे एलिमेंट्री कैनाल हो, यहाँ पे माउथ हो, यहाँ एनस हो, एनल ओपनिंग हो, तो इसको हम कंप्लीट एलिमेंट्री कैनाल बोलते हैं, बट इसमें कंप्लीट नहीं होती। इसमें माउथ ओपनिंग तो है बट एनल ओपनिंग नहीं होती, ठीक है, तो इसलिए इनकम्प्लीट एलिमेंट्री कैनाल है। रेस्पिरेशन की बात करें, कोई पर्टिकुलर रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स नहीं बने हुए, रेस्पिरेशन होती है बाय जनरल बॉडी सरफेस, ठीक है, जनरल बॉडी सरफेस से by the process of diffusion. Circulatory system की बात करें, वो भी अंडर डेवलप्ड है, पूरा प्रॉपरली डेवलप्ड नहीं है। इसमें जो सिस्टम या ऑर्गन्स डेवलप्ड हैं वो हैं हमारे पास एक्सक्रीटरी सिस्टम। जो एक्सक्रीटरी सिस्टम है, एक्सक्रीटरी सिस्टम में प्रोटोनेफ्रीडिया या फ्लेम सेल्स प्रेजेंट है, ठीक है। जो एक्सक्रीटरी सिस्टम में एक्सक्रीटरी ऑर्गन है वो प्रोटोनेफ्रीडिया फ्लेम सेल की फॉर्म में प्रेजेंट है। फ्लेम सेल जैसे कैंडल का फ्लेम होता है ना, ये मैंने बनाया, कैंडल के फ्लेम की तरह इसकी अपीयरेंस थी, इसीलिए इसका नाम पड़ गया फ्लेम सेल्स, ठीक है। तो ये फ्लेम सेल्स इसमें प्रेजेंट हैं जिसकी वजह से ये एक्सक्रीशन शो करते हैं, मतलब ऑर्गन जो बना है वो कौन सा, एक्सक्रीटरी ऑर्गन। इससे पहले हमने कोई ऑर्गन नहीं देखा कि स्पेशल ऑर्गन बना हुआ है। फ्लेम सेल स्पेशल फीचर है Platyhelminthes का, ठीक है। तो फ्लेम सेल किसके लिए है, एक्सक्रीशन के लिए प्रेजेंट है। एक्सक्रीटरी मैटर इनमें अमोनिया भी हो सकता है, यूरिया भी हो सकता है। अमोनिया जैसे एक्वेटिक फॉर्म है प्लेनेरिया जो मैं बता रही थी, उसमें क्या होगा, अमोनिया होगा क्योंकि वो पानी में रहते हैं। बाकी जो पैरासिटिक फॉर्म्स हैं, अगर ह्यूमन पे कोई पैरासाइट है तो उसका यूरिया होगा। जैसे शीप लिवर फ्लूक, जैसे मैंने वो एग्जाम्पल अभी डायग्राम बनाई हुई थी लिवर फ्लूक की फेशियोला हेपेटिका, वो शीप का पैरासाइट है तो उसमें भी यूरिया होगा, ठीक है। तो इनका एक्सक्रीटरी मैटर अमोनिया या यूरिया हो सकता है। स्पेशल फीचर क्या है, फ्लेम सेल्स। फ्लेम सेल्स आपको कोई पूछ सकता है या ऑब्जेक्टिव में भी आ सकता है, फ्लेम सेल किस में प्रेजेंट होते हैं, तो फ्लेम सेल्स Platyhelminthes में प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट फीचर पे। नेक्स्ट है हमारे पास नर्वस सिस्टम। नर्वस सिस्टम इसमें प्रेजेंट होता है लैडर लाइक। लैडर लाइक मतलब इस तरह सीढ़ी की तरह इसका नर्वस सिस्टम प्रेजेंट होता है, ठीक है। सेंस ऑर्गन इसमें सब में डेवलप नहीं होते, लेकिन जो फ्री लिविंग फॉर्म है, जो पैरासिटिक नहीं है, उनमें सेंस ऑर्गन्स भी डेवलप्ड हैं। बाकी पैरासिटिक में कोई सेंस ऑर्गन डेवलप्ड नहीं है। रिप्रोडक्शन की बात करें, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी होती है, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाय फ्रेगमेंटेशन और longitudinal binary fission. Longitudinal binary fission किस तरह से, जैसे कि ये ऑर्गेनिज्म है, इस तरह लंबे तरीके से डिवाइड करेगा, ठीक है, दो अलग अलग ऑर्गेनिज्म बनाएगा। फ्रेगमेंटेशन की बात करें, जैसे ये ऑर्गेनिज्म अपनी बॉडी को पहले एनलार्ज करेगा, लंबा करेगा, फिर छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स में वो ब्रेक कर देगा और छोटे छोटे फ्रेगमेंट्स जो हैं ये अलग इंडिविजुअल बनाएगा, ये अलग, ये अलग, ठीक है। इस तरह से ये एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन शो करते हैं, या तो मतलब लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिशन या फिर फ्रेगमेंटेशन से। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इनमें क्या बनते हैं, गैमेट्स। और एक और चीज क्या है, ये हमारे पास क्या होते हैं, हर्माफ्रोडाइट्स।
हर्माफ्रोडाइट्स मतलब क्या हो गया, अगर ये पूरा मान लो ये एक ऑर्गेनिज्म है, इसके इस वाले पार्ट में मेल सेक्स ऑर्गन होगा, इस वाले पार्ट में फीमेल सेक्स ऑर्गन होगा। एक ही ऑर्गेनिज्म में दोनों सेक्स ऑर्गन अगर प्रेजेंट हो उस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, हर्माफ्रोडाइट। तो ये हमारे पास क्या है, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। फर्टिलाइजेशन इनमें इंटरनल होती है, डेवलपमेंट इनमें इनडायरेक्ट। इंटरनल का मतलब फीमेल की बॉडी के अंदर फर्टिलाइजेशन होगी, डेवलपमेंट जो है इनडायरेक्ट होती है, मतलब लार्वल फॉर्म्स जो है बहुत ज्यादा इन्वॉल्व होती हैं, लार्वल फॉर्म्स के थ्रू इनकी क्या होती है, डेवलपमेंट होती है, ठीक है। अब जो मैंने कल आपको ऑब्जेक्टिव्स पूछे थे वो भी आप कुछ बच्चों ने आंसर किए, सबने फिर भी नहीं किए। आज के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, आज का ऑब्जेक्टिव एक है कि फ्लेम सेल किसका स्पेशल फीचर है, कौन से ऑर्गेनिजम्स का फ्लेम सेल स्पेशल फीचर है, उसका काम क्या होता है, ठीक है। और दूसरा ऑब्जेक्टिव रहेगा हमारा, हाँ, फ्री लिविंग Platyhelminthes का नाम बताओ, ठीक है। दो ऑब्जेक्टिव, फ्री लिविंग Platyhelminthes का क्या नाम है और फ्लेम सेल किस फाइलम का या किन ऑर्गेनिजम्स का स्पेशल फीचर है, ठीक है। तो आज हमारे जनरल करेक्टर हो गए, अब हम कल करेंगे क्लासिफिकेशन और एक टॉपिक जैसे कि वो सिलोम का टॉपिक है वो मैं आपको करवा दूंगी, ठीक है।